दोस्तों, बुरा समय जो है ना, वो लाइफ में सबके साथ आता है। मैं हूँ, आप हो, सबके साथ आता है। और ये समय का चक्र है, ये घूमता रहता है। कब हमें किसकी कहाँ कैसे ज़रूरत पड़ जाए, इसको कोई नहीं जानता, ना ही इसको कोई बता पाएगा। इसी से संबंधित एक बात बताता हूँ। जब अमिताभ बच्चन का बुरा समय चल रहा था ना, सन 2000 के आसपास की बात है, तब वो डेविड धवन के पास गए थे काम मांगने के लिए। थोड़ा बहुत उस टाइम उनको काम मिल गया था, मिल रहा था हल्का फुल्का। तो उनके पास गए थे कि यार कोई एक हिट फिल्म मेरे को दिला दो, करवा दो, मेरा भी थोड़ा नैया पार लग जाएगी। तो उस टाइम डेविड धवन जो है बड़े मियाँ छोटे मियाँ की स्क्रिप्ट लिख रहे थे, उसकी तैयारी कर रहे थे। डेविड धवन ने उनको कहा कि भैया ये फ़िल्म तो आपको मिल जाएगी, हिट है, लेकिन आप इसमें काम करने के लिए गोविंदा जी को मना लो। तो अमिताभ जी गए गोविंदा के पास, उन्होंने बोला और गोविंदा जो है काम के लिए तैयार हो गए। अच्छा, डेविड जी ने गोविंदा के लिए इसलिए कहा क्योंकि गोविंदा की जो है उस टाइम लड़की का देहांत हुआ था छोटी सी उम्र में ही, तो वो डिप्रेशन में थे, किसी और किसी की फ़िल्म साइन नहीं कर रहे थे, कुछ नहीं कर रहे थे। लेकिन अमिताभ जी के जाने पर उन्होंने फ़िल्म साइन कर ली। उसके पीछे की वजह ये है कि जब गोविंदा नए नए फ़िल्म इंडस्ट्री में आए थे और उस टाइम अमिताभ जी अपने चरम पर थे, तो गोविंदा जब इंडस्ट्री में आए तो वो अमिताभ जी के पास काम मांगने गए। अमिताभ जी ने अपनी फ़िल्म हम में उनको रोल दिया था, जिससे उन्हें आगे फिर काम मिलना शुरू हो गया। तो दोस्तों, ये है जीवन के चक्र और बुरे समय की बात। एक टाइम गोविंदा का बुरा समय था, तब अमिताभ जी ने उनकी मदद की थी, लेकिन उन्होंने ये सोच के मदद नहीं करी थी कि भविष्य में मुझे कभी गोविंदा से मदद लेनी पड़ेगी। लेकिन समय का चक्र है, आप बिना सोचे समझे किसी की भी मदद करते रहिए, पता नहीं कब किस मोड़ पे आपको उसकी ज़रूरत पड़ जाए, कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि समय का चक्र है, ये चलता ही रहेगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।